हाय गाइस, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। और इस वीडियो में लोग कंप्लीट करने वाले हैं Mathematical Physics का क्वेश्चन पेपर। और इसमें हम लोग देखेंगे कि इस Mathematical Physics के जो क्वेश्चन पेपर था वो किस लेवल का है और कौन-कौन सी यूनिट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और कौन सा क्वेश्चन किस यूनिट से लिया गया था, तो वो सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो अगर आप MSc Physics सेम 1 के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है कि लास्ट ईयर का पेपर भी आप लोग थोड़ा सा देख लेते हैं ताकि एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए कि हमको कौन-कौन सी यूनिट पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए। तो विदाउट डिले बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 की। थोड़ा सा इसको जूम आउट कर देता हूँ। Okay, now question number 1। Question number 1 पढ़ने से पहले हमको इंस्ट्रक्शन पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इसमें बोला गया था कि आंसर एनी 7 क्वेश्चन, ठीक है, किसी स-, 7 क्वेश्चन को हमको अटैम्प्ट करना था आउट ऑफ जितने भी हमारे क्वेश्चन थे इस क्वेश्चन पेपर में। टाइम था हमारा 3 आवर्स का और मैक्सिमम मार्क्स आपके 70 है। तो पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। पहले क्वेश्चन जो आपका लिया गया था वो आपका पहली यूनिट से ही है, लीनियर वेक्टर स्पेस से। क्वेश्चन कुछ इस तरीके से था कि टी कैपिटल टी एक आपका लीनियर ऑपरेटर है जो कि ऑपरेट होता है एक वेक्टर स्पेस बी थ्री में, और उसकी डेफिनेशन कुछ इस तरीके से डिफाइन थी कि टी एक्स वाई जेड पे जब ऑपरेट होगा तो वो X prime Y prime Z prime में कन्वर्ट कर देता है, और एक्स प्राइम वाई प्राइम कुछ इस तरीके से हमारे डिफाइन थे, ठीक है। तो इसमें आपको बताना था, पूछा गया था कि ये जो कैपिटल टी है वो आपका ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है या नहीं है, पहली बात। इसका दूसरा पार्ट था कि इसका आपको डायगोनलाइज मैट्रिक्स फाइंड आउट करना था। तो दो चीज़ें फाइंड आउट कर रहे थे और टोटल मार्क्स आपका 7 था इसमें, तो काफ़ी ज़्यादा मार्क्स थे इसमें अगर आपको ये थोड़ा सा कॉन्सेप्ट अगर आपको आता है तो। सेकेंड पार्ट जो कि आपका कॉम्प्लेक्स एनालिसिस वाली यूनिट से या कॉम्प्लेक्स वेरिएबल वाली यूनिट से, बहुत ही आसान क्वेश्चन था और कह सकते हो 3 मार्क्स का क्वेश्चन था ये। तो इसमें क्या है कि पूछा गया था कि आपके पास एक function F of Z given है जो कि इस तरीके से डिफाइन है two X Y plus iota X square plus Y square, और आपको बताना था कि एनालिटिक है या नहीं है। तो सिंपल आपको सी आर इक्वेशन वैलिड करानी थी, अगर हो जाए तो है, नहीं है तो नहीं है। तो इस तरीके से हमारा ये seven plus three ten marks का ये फर्स्ट क्वेश्चन था। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपका फिर से आपका पहले यूनिट से रिलेटेड है। आपका बोला गया था कि लेट आर प्लस जो कि आपका ऑल पॉजिटिव रियल नंबर्स हैं आर प्लस, और ऑपरेशन कुछ हमारा कुछ इस तरीके से डिफाइन था कि ऑपरेशन था vector addition and scalar multiplication, उसकी डेफिनेशन हमारे कुछ इस तरीके से डिफाइन थी, ठीक है। ध्यान रखिएगा इसमें देखो मल्टीप्लिकेशन को कुछ इस तरीके से डिफाइन किया गया है और प्लस को उन्होंने यूवी के टर्म्स में रिप्रेजेंट किया है। तो बोला गया था कि आपको बताना है या found if R plus form a vector space और नोट, ठीक है। तो वेक्टर स्पेस की जो चार आपकी, अ, प्रॉपर्टी हैं उनको आपको इसमें सेटिस्फाई करानी थी, अगर हो जाए तो वेक्टर स्पेस करेगा, नहीं हो पाए तो नहीं करेगा, ये आपको बताना था, ये आपका क्वेश्चन था आपका।
सेकेंड पार्ट ये आपका ट्यूटोरियल में हो भी चुका होगा इस तरीके क्वेश्चन, फिर भी देख लेते हैं। इसमें बोला गया था कि आपके पास दो वेक्टर हैं U and V vector space B में, और यू और वी आपके रियल नंबर्स हैं, तो और and they satisfy Cauchy Schwarz inequality. आपको कंसीडर करना था एक नया वेक्टर कुछ इस तरीके से, और आपको प्रूव करना था ये चीज़। तो सिंपल जो उसमें बोला गया है आपको वही लिखना है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप लोग प्रूव कर सकते हैं। पाँच नंबर का क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन ग्रुप थ्योरी से था आपका। बोला गया था कि कंसीडर अ ग्रुप, एक ग्रुप आपको कंसीडर करना था जेड प्लस जिसका ऑर्डर फोर है इंटू जेड प्लस, ठीक है। तो इस तरीके का आपका ग्रुप है, इसमें फोर मतलब ऑर्डर है और जेड प्लस आपका क्या है, एक पॉजिटिव इंटीजर की तरह ये आपको बता रहा है कि ग्रुप है, ठीक है। और आपको बता रहा था कि जो कि है which is the direct product, ध्यान रखिए कि direct product of the two Z plus four groups, ठीक है। तो and here Z plus four contains the integer under the addition operation with modulo four. I am so sorry for that. ये आपका ग्रुप की डेफिनेशन कुछ इस तरीके से डिफाइन थी कि इसमें आपको जो ये रिप्रेजेंट करता है वो ये रिप्रेजेंट करता है कि इसमें जो ऑपरेशन है वो आपका एडिशन है, और I am so sorry for that कि इसमें लिखा contains the integers under the addition operation with modulo four, ठीक है। तो ये सॉरी डेफिनेशन आपकी ग्रुप की थी। तो इसमें बोला गया था कि find the multiplication table of the resulting factor group, ठीक है। तो ये आठ मार्क्स का क्वेश्चन था जिसमें आपको मल्टीप्लिकेशन टेबल बनानी थी। तो आप लोग ये कर सकते हो, आपको जेड प्लस फोर पता होना चाहिए। अगर आप उसकी टेबल बना लेते हो तो आप लोग इसका डायरेक्ट प्रोडक्ट की भी टेबलेट बना लो, टेबलेट नहीं सॉरी टेबल बना लोगे। इसके बाद इसमें पूछा गया था बी पार्ट में कि इसके जनरेटर्स क्या होंगे, और जनरेटर के लिए एक नया ग्रुप बताया उन्होंने इस तरीके से, मतलब एक मॉडुलो टू का एक मॉडुलो थ्री का है, ठीक है। तो ये ग्रुप थ्योरी का क्वेश्चन था, ये भी दस मार्क्स के क्वेश्चन है। Question number four, question number four में उन्होंने दो मैट्रिक्स डिफाइन थी, डिफाइन की थी कुछ इस तरीके से, और बोला गया था कि consider the following matrices this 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 as generator of the different continuous group, ठीक है। तो ये जो कंटिन्यूअस ग्रुप के डिफरेंट डिफरेंट जो कंटिन्यूअस ग्रुप होते हैं उनके ये जनरेटर्स हैं। Find the elements of the corresponding groups, element आपको बताना था। Do these form special group और नॉट, और आपको बताना था कि ये स्पेशल ग्रुप को बनाएंगे या नहीं बनाएंगे। सात नंबर का क्वेश्चन था। बी पार्ट, बी पार्ट में बोला गया था कि find the order of an element one three five two four six seven eight, ठीक है, shown in the cyclic notation. तो आपको पहले तो ऑर्डर बताना था इस एलिमेंट का, ठीक है।
और ये जो है आपका वो है आपका ऑफ ए परम्यूटेशन ग्रुप, ठीक है। ये जो आपका एलिमेंट है वो किसका है, परम्यूटेशन ग्रुप से लिया गया है। और बोला गया था is it an even permutation, तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि इवन और ऑड परम्यूटेशन क्या होते हैं, वो कैसे प्रूव करते हैं अगर हम लोग परम्यूटेशन ग्रुप की बात करते हैं। तो ये साइक्लिक ग्रुप से रिलेटेड क्वेश्चन था, तीन मार्क्स का क्वेश्चन था, total seven plus three ten marks का क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर फाइव, ये भी ग्रुप थ्योरी से रिलेटेड था। Find the elements, okay, sub groups, classes of full symmetric symmetry group generated by the generated below the object shown below, मतलब कंस्ट्रक्ट इस करेक्टर टेबल। तो ये आपके पास मतलब इस तरीके से ग्रुप डिफाइन था, इसकी करेक्टर टेबल आपको बतानी है और जिसमें आपको बताना क्या क्या है, एलिमेंट्स, सब ग्रुप, क्लासेस, ये सारी चीज़ें आपको बतानी है, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि ये दस नंबर का क्वेश्चन है और ये I think आपको कराया होगा, जैसे डी एट ग्रुप कराया होगा या डी फोर ग्रुप, इसी प्रकार ये डी टेन ग्रुप है। लाइक आप देख सकते हो फाइव मतलब फाइव है तो आपको टेन वो बनेंगे। तो यहाँ से भी आप लोग एक थोड़ा सा हिंट ले सकते हो कि हम लोग किस तरीके से अप्रोच करेंगे, ठीक है। तो इसमें आपको कुछ क्लासेस, सब ग्रुप, एलिमेंट्स, ये सारी चीज़ें आपको बताई गई होंगी, तो आपको इसमें करेक्टर मतलब इसकी करेक्टर टेबल भी बतानी है। Got it. इसके बाद सिक्स्थ क्वेश्चन, ठीक है। सिक्स्थ क्वेश्चन में आपका प्रोबेबिलिटी से रिगार्डिंग एक क्वेश्चन था। क्वेश्चन कुछ इस तरीके से था कि the exam marks of mathematical physics consisting of 360 students have normal distribution, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन उन्होंने बता दिया, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है। फिर बोला गया था कि four percent of the student have marks less than three, two percent have higher marks than twenty two, the maximum marks were thirty, the gender ratio of the classes is sixty females over forty males, ठीक है। फिर उन्होंने बोला गया था कि जो फॉलोइंग क्वेश्चन हैं आप वो चीज़ें उनका आंसर कीजिए। तो फॉलोइंग क्वेश्चन हमारे कुछ इस तरीके से थे। डिस्ट्रीब्यूशन टेबल आपको मिलेगी, डोंट वरी अबाउट that. बोला गया था कि find, find the mean and standard deviation of the marks obtained by the student. तीन नंबर क्वेश्चन था जिसमें आपको मीन एंड स्टैंडर्ड डेविएशन बताना था, आ, ठीक है। तो निकाल सकते हो सिग्मा एंड म्यू की वैल्यू, तो आप लोग वहाँ से निकाल सकते हो, ठीक है। इसके बाद बी पार्ट में बोला गया था कि what percentage of the student has obtained marks between eight and twelve, तो ये आपको प्रोबेबिलिटी बतानी थी कि आठ और बारह के बीच में कितने बच्चों के मार्क्स आठ और बारह के बीच में है। नेक्स्ट जो आपका सी पार्ट था उसमें आपके तीन <clears throat> कंडीशन गिवन थी। इसमें बोला गया था कि find the probability that student chosen at the random is a girl with exams marks between two से पाँच, बारह से पंद्रह और बीस से पच्चीस के बीच में। चार नंबर का क्वेश्चन था, आपको प्रोबेबिलिटी आपको बतानी थी और वो आपका रैंडम स्टूडेंट गर्ल थी, तो आप वहाँ से आप लोग ये चीज़ें कर सकते हो। तो ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का क्वेश्चन था। अब आपके ऊपर है कि आप प्रोबेबिलिटी किस तरीके से करते हो। ये भी आपका दस मार्क्स का क्वेश्चन था। सेवेंथ क्वेश्चन, ठीक है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन था। सेकंड लास्ट क्वेश्चन था कि the probability outcome X of a binomial distribution is calculated using the probability. अच्छा, उन्होंने बोला गया कि ये प्रोबेबिलिटी फंक्शन या डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन गिवन है जो कि बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का है। इसके बाद बोला गया था कि आपको प्रूफ करना है कि अगर हम लोग एन की वैल्यू ज़्यादा कर देते हैं, प्रोबेबिलिटी पी कम कर देते हैं, तो हमारा जो डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन है वो हमारा किसमें कन्वर्ट हो जाता है, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन में। तो ये आप डेरिवेशन आप लोग एक कर सकते हो, ठीक है। तो ये आसान सा डेरिवेशन है, ये आप लोग ट्राई कीजिएगा। पाँच नंबर का क्वेश्चन है, ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था सेवेंथ का बी पार्ट, इसमें बोला गया था कि अगर एफ एक्स और जी एक्स का फोरियर ट्रांसफॉर्म, इसमें बोला गया ना, so that the Fourier transform of the convolution of the function f x and g x is commutative, commutative, समझ रहे हो ना कि f x into g x करें, g x into f x करें, जैसे मैंने आपको वहाँ पे भी बताया था। तो उन्होंने बोला गया था प्रूव करना है कि इनका फोरियर ट्रांसफॉर्म इस तरीके से होगा। तो ये convolution theorem of Fourier transform का क्वेश्चन था, पाँच मार्क्स का क्वेश्चन था। एट्थ क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन में पहला जो पार्ट था वो आपका लीनियर वेक्टर स्पेस से है, जिसमें बोला गया था कि आपके पास एक, दो, तीन आपके वेक्टर्स हैं, आपको बताना कि लीनियरली डिपेंडेंट है और नॉट. और इसके बाद उन्होंने बोला गया था कि इफ़ नॉट, अगर नहीं है तो कंडीशन बताओ जिससे ये हमारा लीनियरली डिपेंडेंट हो जाए। आसान सा क्वेश्चन है, इसमें आपको मैं हिंट कर सकता हूँ कि ऐसे अगर फंक्शन आते हैं तो आप रॉन्ग चेन से रॉन्ग चेन निकाल लीजिएगा, देन उसके बाद आपको आसानी से पता चल जाएगा कि क्वेश्चन कैसे करना है। लास्ट क्वेश्चन सेवेंथ मार्क का ऑब्वियसली कॉची रेसिड्यू थ्योरम से करना था। ध्यान रखिएगा, इसमें फिर से बता दे रहा हूँ, जीरो से पाई लिमिट है। आपका जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है वो जीरो से टू पाई था, तो बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन गलत हुआ था, जीरो से टू पाई करना था। पहले इसको कन्वर्ट कीजिएगा जीरो से टू पाई में, देन इसके बाद आपको जो प्रोसीजर बताया गया हो उस तरीके से आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं। सेवेंथ मार्क का क्वेश्चन था और कह सकते हो कि टोटल आठ क्वेश्चन आए हुए थे, जिसमें से हमको सात क्वेश्चन करने थे। तो आसान क्वेश्चन थे, बशर्ते आपको थोड़ा सा ध्यान रखना था चीज़ों को लेकर। तो ये आपकी जेड टेबल भी आपको मिलेगी क्वेश्चन पेपर में। तो इस तरीके से Mathematical Physics का हमारा एनालिसिस कंप्लीट होता है लास्ट ईयर का। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर की बात करेंगे। तब तक के लिए आप लोग अपनी तैयारी ठीक-ठाक रखिएगा। Thank you and all the best for your exam.